रामगल स्थान अंतरकत व्यापारी से फिरोती वसूलने के मामले में चोथा आरोपी भी गिरिफतार वारदात्म पिरुक्त होंडा सिटी कार और फिरोती के पैसे से खरीदी गई टोयेटा एटियोस कार भी बरामत चारो आरोपी तीन दिन के पुलिस रिमाण पर फिरोती की रकम और देशी कटा बरामत करने की पुलिस करेगी प्रयास रामगल थान अंतरकत पिछले दिनों सोमलपूर में प्लास्तिक फैक्टरी उद्दमी पर पिस्टॉल तान कर अपरहन करके 20 लाख रुपे की फिरोती वसूलने के मामले में इस पूरे शडेंतर में शामिल एक और आरोपी को पुलिस ने गिरिफतार कर लिया है रामगल थाना प्रपारी रविंदर सिंग खीजी ने बताये की मामले में सोमलपूर निवासी टोनी उर्फ चमनचीता पुत्र खुमा चीता को गिरिफतार किया गया है टोनी के खलाब पूर में भी किटनेपिंग का एक मुकद्वा दर्ज है उसे पूस्ताच के बाद पहले से गिरिफतार आरोपी सोमलपूर निवासी कुका उर्फ सल्मान सोमलपूर निवासी साजन और ब्यावर निवासी फिरोज को अदालत में पेश किया गया चारों आरोपियों को तीन दिन के पुलिस रिवांट पर सौप दिया रिवांट के दौरान चारों से पुलिस 20 लाख रुपे की फिरोटी में वसूली गई रकम और पिस्टल बरामत करने के प्रयास करेगी खीची ने बताया कि फैक्टरी मालिक नरेश मनकानी को किड्नेप करने से पहले टोनी उर्फ चमन नहीं फोन किया था वे नरेश को धमका रहा था कि तेरा कमरू साई से जो भी विवाद हो रखा है उसको हम सेटल करा देंगे उसके लिए पैसा देना पड़ेगा नहीं देने पर तुझे बहुत बारी पड़ेगा मैं और कूका तेरे पास आ रहे है तू सोच ले हमें क्या देगा उसके कुछ देर बाद जब लजेश की फैक्टरी पर कूका पहुंचा तो वे होंडा सिटी कार में अकेला था सियाई खीची ने बताया कि आरोपित कूका को जब दिल्ली से ग्रिफतर किया गया था तब उसके पास से एटियोस कार बरामद हुई थी वेकार उसने फिरोती के 20 लाक रुपे में से खरीदना बताया है आज उसी की निशानदेई से ग्राम हर राजपुरा से अपरहन की वारदात में प्रियुक्त होना सिटी कार को भी बरामत किया गया है जिसे वहफलाल उसके परिचित रसूल की होना बता रहा है इस मामले में जाच जारी है में सलमान उर्फ कुका फिरोज काठात वे साजन को गर्षता किया गया था उसी करम में टोनी उर्फ चमन को भी गर्षता किया गया है जो कि शड़िंतर में शामिल था इनके दुआरा जो 20 लाक की फिरोती वसूल की गी थी उस फिरोती से इनके दौरा एक एटियौस कार खर पिरोती की रखम इनके दौरा जो पिस्टल दिखा के इसको ड्याइब धमका गया था उक्त पिस्टल वे फिरोती की रखम की बनामदगी के प्रयास किये जा रहे हैं उक्त मुल्दिमान तीन दिन के रिमंड पर हैं सार अभी किसको ग्रफ्तार किया और पहां का लेने बाल है अभी चमन और टौनी को ग्रफ्तार किया है जो सुमलपुर का रहने वाला है वह भी इस शडेंद्र में शामिलता लेकिन वो मौके पर नहीं आया था अभी को के आप चेकी कोड़ का रहा है चमन के रोधी पूस मा एक अपरान का प्रकान दर जो है